जय माता दी, जय माँ कामाख्या। ओम श्रीमन महागणाधिपते नमः। ओम उमा महेश्वराभ्यो नमः। ओम शची पुरंदराभ्यो नमः। ओम वाणी हिरण्यगर्भाभ्यो नमः। ओम लक्ष्मी नारायणाभ्यो नमः। ओम कुल देवताभ्यो नमः। ओम इष्ट देवताभ्यो नमः। ओम ग्राम देवताभ्यो नमः। ओम स्थान देवताभ्यो नमः। ओम स्थापित देवताभ्यो नमः। ओम सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः। ओम सर्वेभ्यो तीर्थेभ्यो नमः। ओम सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः। ओम सर्वेभ्यो ऋषिभ्यो नमः। ओम सर्वेभ्यो सिद्धाय नमः। ओम नवग्रह देवताभ्यो नमः। ओम वास्तु देवताभ्यो नमः। ओम गुरुभ्यो नमः। ओम मातपितृचरणकमलेभ्यो नमः। ओम सर्वेभ्यो पितृभ्यो नमः। ओम चतुष्षष्टि योगिनी देवेभ्यो नमः। ओम षोडश मातृका देवेभ्यो नमः। ओम सप्तघत मातृका देवेभ्यो नमः। ओम सप्तसागरेभ्यो नमः। ओम सप्तऋषिभ्यो नमः। ओम सप्तनदीभ्यो नमः। ओम शं क्षेत्रपालाय नमः। ओम बम भैरवाय नमः। क्रीं कालिकाय नमः। हम हनुमते नमः। ॐ उग्रवीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्युं मृत्युं नमाम्यहम्। ॐ क्लीं कृष्णाय नमः। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो नारायणाय। ॐ मृत्युंजय महादेव त्राहि मां शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितं कर्म बंधने। देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल, जिस किसी भी मनुष्य को कालसर्प दोष होता है उसे अपने जीवन में बहुत कष्ट और संघर्षमय जीवन होता है। तो जिस भी मनुष्य का कालसर्प योग किसी भी तरीके से हो तो उसमें अशुभ परिणाम जीवन में ज्यादा प्राप्त होते हैं और यह उसके पिछले जन्म के कर्मों का फल होता है। मानो या न मानो यह पूर्णतः सत्य है, क्योंकि बहुत से व्यक्ति हमने देखे हैं जो कहते हैं हम पिछला जन्म नहीं मानते हैं, परंतु जब उनको उनके मेहनत का फल प्राप्त नहीं होता है, उनके द्वारा किए गए प्रयासों का फल प्राप्त नहीं होता है, तो उनके, उनको जब मानना पड़ता है फिर कि हाँ कालसर्प दोष होता है। आजकल बहुत से तथाकथित कुकुर मुत्तों की तरह उग गए ज्योतिषी छोटे मोटे, यह भी आजकल कालसर्प दोष का विरोध करने लगे हैं, जबकि प्रैक्टिकल ज्ञान और किताबी ज्ञान में जमीन आसमान का अंतर होता है।
प्रैक्टिकल ज्ञान देखो कि 20 कालसर्प दोष से युक्त व्यक्तियों की पत्रिका आप लीजिए और बीसों का इंटरव्यू लीजिए तो आपको पता चलेगा कि वास्तव में कालसर्प दोष होता है। हमने तो अपनी ज़िंदगी में हज़ारों पत्रिका देखी है जिसमें कालसर्प दोष था और उनके जीवन में वास्तव में संघर्ष बहुत हुआ। योग्य होते भी वो योग्य पद पर नहीं पहुँच पाए। सब कुछ अच्छा होने के बावजूद भी अच्छी डिग्री नहीं मिल पाई और यदि अच्छी डिग्री मिल गई तो उस डिग्री का सदुपयोग नहीं कर पाए। विवाह नहीं होना लिखा है तो नहीं हुआ, और विवाह होने के बाद जीवन में संघर्ष लिखा है तो विवाह होने के बाद बच्चे पैदा होने में भी संघर्ष हुआ और बाद में बच्चे ने भी शत्रुता रख लिया ना, जीवन में हर समय हर कदम पर शत्रुता ही शत्रुता मिली। यानी कालसर्प दोष से जीवन में अशुभ परिणाम अवश्य मिलते हैं, परंतु यदि उस कालसर्प योग के साथ साथ ग्रहण योग बन जाए तो अशुभ परिणाम और ज़्यादा कड़वा हो जाता है। तो पहले आप अपनी पत्रिका उठा के देख लें, अपने परिवार की, अपने बच्चों की, क्योंकि हर माता पिता अपने बच्चों को ऊँचा उठाना चाहता है। हर माता पिता चाहते हैं कि उसका बच्चा उससे बड़ा बने, सुखी रहे, समृद्ध रहे, जीवन में उसे कोई कष्ट नहीं आए। परंतु फिर भी बच्चे के कर्म के अनुसार उसके जीवन में कष्ट की प्राप्ति होती है। तो कालसर्प योग की अवस्था में अशुभ परिणाम और बढ़ जाते हैं। यदि सूर्य के साथ राहु बैठ जाता है और कालसर्प दोष भी होता है तो ग्रहण योग कहलाता है। यदि राहु चंद्र की युति ग्रहण योग बनाती है और कालसर्प योग भी है तो और ज़्यादा कष्ट बढ़ जाते हैं। राहु मंगल की युक्ति हो तो अंगारक योग बन जाता है और कालसर्प दोष भी बन जाता है, तो जीवन में कष्ट और बढ़ जाते हैं। राहु बुध युति जड़त्व योग बना देती है, जो बुद्धि को कुंठित कर देती है, दिमाग काम नहीं करेगा। राहु बृहस्पति की युति चांडाल योग बनाती है, जो पढ़ाई लिखाई तो करा देगी, परंतु उस पढ़ाई लिखाई का जीवन में प्रयोग नहीं होगा, उसका सदुपयोग नहीं होगा। राहु शुक्र यदि साथ में बैठ जाता है तो अभौतिक योग बनता है, यानी कि जो आपके पास सुख समृद्धि शांति होना चाहिए वो नहीं होती है। और राही राहु और शनि की युति नंदी योग बनाती है।
तो इस प्रकार से यदि राहु केतु के बीच में सभी ग्रह आ जाएँ और राहु के साथ में ये ग्रह भी साथ में बैठे हुए हों यदि उस ही एक ही घर में, तो उसके अशुभ प्रभाव को और ज्यादा डबल अशुभता कर देती है। तो यदि आपके किसी के भी परिवार में किसी भी सदस्य के यदि काल सर्प दोष हो और उसके साथ साथ ये ग्रहण दोष या अंगारक दोष या जड़त्व योग या चांडाल योग या नंदी योग हो और इससे संबंधित कुछ हद तक राहत प्राप्त करना हो, तो आप देव राधा ट्रस्ट से संपर्क कर सकते हैं। प्रतिवर्ष जो दोष होता है उसकी पूजा कराना होती है। एक बार की पूजा से आप पूरी जिंदगी सुखी नहीं रह सकते हैं। विशेष तिथि विशेष मुहूर्त पर इनकी पूजा होती है। कालसर्प दोष की पूजा सामान्यतः नाग पंचमी के दिन श्रावण के महीने में कराना चाहिए, या फिर कालसर्प दोष की पूजा शनिवारी अमावस्या को, सोमवती अमावस्या को अवश्य कराना चाहिए। केवल ये तीन चार दिन ही इसके लिए नियुक्त किए गए हैं। अन्य समय पर यदि पूजा पाठ कराते हैं तो उस पूजा पाठ का पूर्णतः फल प्राप्त नहीं होता है या कम प्राप्त होता है, इसलिए आपका समय भी बर्बाद होगा और पैसा भी बर्बाद होगा। इसलिए आपको सिर्फ सोमवती अमावस्या के दिन, शनिवारी अमावस्या के दिन या फिर सर्वपितृ मोक्ष अमावस्या के दिन ये कालसर्प दोष की पूजा कराना चाहिए। जय माता दी, जय मां कामाख्या।